वाक्यांश, अपने हाथ की रेखाओं की तुलना में अपने कार्यों पर अधिक ध्यान दें। किसी के जीवन में कार्यों और विकल्पों के महत्व के बारे में एक शक्तिशाली संदेश देता है। जबकि हस्तरेखा विज्ञान और हाथ की रेखाओं का अध्ययन एक निश्चित आकर्षण रख सकता है। ये हमारे कर्मों का प्रभाव है जो वास्तव में परिभाषित करता है कि हम कौन हैं और हमारे भविष्य को आकार देते हैं। मानव इतिहास ऐसे व्यक्तियों के उदाहरणों से भरा पड़ा है जिन्होंने अपने कार्यों के माध्यम से महानता हासिल की है, भले ही उनके हाथों की रेखाएँ कुछ भी बताती हों। प्रसिद्ध नेताओं, अन्वेषकों, कलाकारों और कार्यकर्ताओं की कहानियों पर विचार करें जिन्होंने दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी है। उदाहरण के लिए, Mahatma Gandhi को उनके हाथ की रेखाओं के लिए नहीं, बल्कि अहिंसक प्रतिरोध और सामाजिक परिवर्तन के प्रति उनकी प्रतिबद्धता के लिए मनाया जाता है। कार्य हमारे विचारों, विश्वासों और इरादों की मूर्त अभिव्यक्ति हैं। हमारे हाथों की रेखाएँ दिलचस्प होते हुए भी हमारी पसंद के परिणामों की भविष्यवाणी या नियंत्रण नहीं कर सकती हैं। ये हमारे कर्म ही हैं जो हमारे चरित्र, मूल्यों और प्राथमिकताओं के बारे में बहुत कुछ बताते हैं। एक व्यक्ति जो लगातार दयालुता, करुणा और सत्यनिष्ठा का प्रदर्शन करता है, वह किसी भी हस्तरेखा अध्ययन से कहीं अधिक गहरी एक स्थायी विरासत छोड़ेगा। इसके अलावा, केवल अपने हाथों की रेखाओं पर ध्यान केंद्रित करने से जीवन के प्रति निष्क्रिय और भाग्यवादी दृष्टिकोण पैदा हो सकता है। इसका तात्पर्य यह विश्वास है कि हमारा भाग्य पूर्व निर्धारित है और हमारे नियंत्रण से परे है। हालाँकि, वास्तविकता यह है कि हम जो निर्णय लेते हैं और जो कार्य करते हैं, उसके माध्यम से हम अपना रास्ता खुद बनाने की शक्ति रखते हैं। इस एजेंसी को अपनाकर हम हस्तरेखा विज्ञान द्वारा सुझाई गई सीमाओं को पार कर सकते हैं और एक ऐसा भविष्य बना सकते हैं जो हमारी आकांक्षाओं के अनुरूप हो। व्यवहारिक रूप से ये दर्शन हमें अपने कार्यों और उनके स्वयं और दूसरों पर पड़ने वाले प्रभाव को प्राथमिकता देने के लिए प्रोत्साहित करता है। भाग्य बताने पर भरोसा करने के बजाय हमें अपना समय और ऊर्जा व्यक्तिगत विकास, सीखने और दुनिया में सकारात्मक बदलाव लाने में निवेश करना चाहिए। चाहे वह किसी धर्मार्थ उद्देश्य के लिए स्वेच्छा से काम करना हो, एक सार्थक करियर बनाना हो या रिश्तों का पोषण करना हो। इन कार्यों में हमारे जीवन को इस तरह से आकार देने की क्षमता है जो हमारी हथेलियों पर अंकित रेखाओं से कहीं आगे तक फैली हुई है। अंत में, कहावत, अपने हाथ की रेखाओं की तुलना में अपने कर्मों पर अधिक ध्यान दें, हमारे जीवन को आकार देने में हमारे कार्यों के महत्व की एक मार्मिक याद दिलाती है।
हालांकि हस्तरेखा विज्ञान का अध्ययन दिलचस्प हो सकता है, लेकिन हम जो विकल्प चुनते हैं और दुनिया पर हमारा जो प्रभाव पड़ता है, वही हमारे वास्तविक सार को परिभाषित करता है। अपने कार्यों और उनके स्थायी परिणामों पर ध्यान केंद्रित करके हम अपनी एजेंसी को अपना सकते हैं, सार्थक विरासत बना सकते हैं और एक ऐसे भविष्य को आकार दे सकते हैं जो हमारी गहरी आकांक्षाओं के अनुरूप हो।